नमस्कार दोस्तों। दोस्तों adipurush फिल्म की जिस तरह से पिछले तीन दिनों में आलोचना पूरे देश में हुई और जिस तरह से लोगों ने manoj muntashir को गालियां भर भर के दी हैं, उसके बाद उन्होंने जो एक ट्वीट किया है, यह वीडियो मूलतः उसी ट्वीट पर आधारित है और उस ट्वीट में कुछ बातें ऐसी हैं जिन पर मैं अभी चर्चा करूंगा। में पहले जो उसने लिखा है वह लिखा है कि राम कथा से पहला पाठ कोई सीख सकता है तो वो है हर भावना का सम्मान करना, सही या गलत समय के अनुसार बदल जाता है, भावना रह जाती है। नहीं manoj muntashir जी, सही या गलत समय के साथ कभी नहीं बदलता है। जो गलत है वो गलत है और जो सही है वह सही है, उसे नहीं बदला जा सकता। भावना रह जाती है, ये बकवास मत ही करो। तुमने कौन सी भावना का सम्मान किया? आपने पूरे हिंदुओं की भावना को यहाँ पर आहत किया है, उसके बाद आप ये बात कहते हो कि भावना रह जाती है। आपकी जब फिल्म शुरू होती है तो डिस्क्लेमर में आता है कि यह वाल्मीकि रामायण से लिया गया है। तो मुझे इतना बता दो कि रामायण में कौन सा छंद है, कौन सा सर्ग है या कौन सा अध्याय है जहाँ पर माता सीता का अपहरण होते हुए भगवान श्री राम देखते हैं, लक्ष्मण देखते हैं, और फिर जटायु की मृत्यु होते हुए भी जब रावण उनके साथ लड़ाई करता है वह कब श्री राम देखते हैं। इसलिए भावना शब्द से मत खेलो। आपने पूरे हिंदुओं की भावना का मजाक उड़ाया है और अब यह भावना या प्रेम इस तरह के शब्द डालकर आप यह क्या कहना चाहते हो कि आपने कोई गलत काम नहीं किया है? आपने पूरे हिंदू समाज की भावनाओं को आहत किया है और अब उसी भावनात्मक भावना शब्द का इस्तेमाल करके भावनात्मक रूप से हिंदुओं को ही ब्लैकमेल करने की कोशिश आप कर रहे हैं। आगे ये लिखता है कि adipurush में चार हज़ार से भी ज़्यादा पंक्तियों के संवाद मैंने लिखे, पांच पंक्तियों पर कुछ भावनाएं आहत हुई। उन सैकड़ों पंक्तियों में जहां श्री राम का यशगान किया, माँ सीता के सतीत्व का वर्णन किया, उसके लिए प्रशंसा भी मिलनी थी, जो पता नहीं क्यों नहीं मिली। मेरे ही भाइयों ने मेरे लिए सोशल मीडिया पर अशोभनीय शब्द लिखे। किन पांच शब्दों संवादों की बात कर रहे हो? पूरी फिल्म में संवाद तो कहीं है ही नहीं। जो विष्ठा पूरी फिल्म में तुमने की है और तुम उसे कह रहे हो कि यह आधुनिक शब्दावली है, और उसके बाद जो तुम्हें माँ बहन की गालियां पूरे देश से पड़ रही हैं तो उसे गाली क्यों कह रहे हो? वह भी तो आधुनिक शब्दावली में लोग अपनी भावनाएं आपको बता रहे हैं, तो उसे भी शहर से स्वीकार करो, क्योंकि तुम्हारे अनुसार आधुनिक शब्दावली के यही शब्द तुम्हारे लिए उचित हैं। और मुझे भी लगता है कि जिस हिसाब से आपका ये बौद्धिक स्तर है, आपके लिए यह उचित ही है।
तुम कह रहे हो कि तुमने राम का यशगान किया है और माता सीता के सतीत्व का वर्णन किया है। कौन सा यशगान? माता जानकी और भगवान श्री राम का जो सबसे ज़्यादा यशगान पात्र जो करता है वह है बजरंगबली हनुमान। आपने पूरी फिल्म में अगर बैकग्राउंड म्यूजिक को छोड़ दिया जाए तो कितनी बार किसी भी पात्र के मुंह से जय श्री राम का उद्घोष करवाया है? जबकि जय श्री राम अगर आप कोई भी रामायण उठाकर देख लीजिए, लगभग 300 के करीब रामायण भारत में उपलब्ध हैं, 300 प्रकार की। उन किसी भी रामायण में आप उठाकर देख लीजिए तो रामा जय श्री राम एक अभिवादन का शब्द है, एक विजय का उद्घोष भी जय श्री राम का शब्द है। और वह हनुमान जिनके मुंह से हर समय जय श्री राम जय श्री राम निकलता है, आपने एक भी बार उनके मुंह से अगर जय श्री राम शब्द का निकलवाया है या ये नारा अभिवादन कुछ भी अगर करवाया है तो आप बताइए। और माता सीता के सतीत्व की आप बात कर रहे हैं, कौन से सतीत्व की बात कर रहे हैं? पूरी फिल्म में माता सीता के डायलॉग्स ही कितने हैं जो अपना जो पतिव्रता होने का या सतीत्व का वह थोड़ा सा भी उनको मौका दिया जाता है उनको बताने का कि क्या सतीत्व होता है, क्या पतिव्रता नारी होती है। कुछ नहीं, बस जो आया चेप दिया। मैंने बताया ना कि घंटा आपने रामायण पढ़ी है, अगर पढ़ी होती, थोड़ा सा भी पढ़ी होती तो शायद इस तरह की ओछी हरकत करने की तुम्हारी जरूरत नहीं होती। और फिल्म में जय श्री राम आपने क्यों नहीं बुलवाया? क्योंकि कहीं ना कहीं आप उस वामपंथी एजेंडे के पीछे काम कर रहे हैं और आपको पता है कि अगर Bollywood में रहना है तो इस नारे से बचकर रहना होगा। आप हिंदुत्व के लिए खुलकर बोल नहीं सकते, क्योंकि जिस Bollywood में जो हमें पता है Bollywood क्या, उसे खानवुड अगर हम कहें तो इसलिए आप वहां अपने नाम के साथ मुंतजिर भी जोड़ देते हैं। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं कि वरना आपको Bollywood में टिकने नहीं दिया जाएगा। लेकिन आपने फिर पीछे लिख दिया शुक्ला। क्यों? क्योंकि देश में इस समय जो बहुसंख्यक समाज का जो एक जागृति पूरे समाज में आई है, उसके बाद कहीं ना कहीं तुम्हारे मन में यह भी तो डर बैठा हुआ है कि नहीं, इनको भी नाराज नहीं करना है। अरे manoj muntashir, तुम मेरी नज़र में उस समय वो व्यक्ति हो जो ए साइड से भी बचना चाहता बचना चाहता है और बी साइड से भी। You know what I mean. आगे यह लिखता है कि वह वही मेरे अपने जिनकी पूज्य माताओं के लिए मैंने टीवी पर अनेकों बार कविताएं पढ़ी, उन्होंने मेरी ही मां को अभद्र शब्दों से संबोधित किया। बिल्कुल किया, क्योंकि तुम्हारी माँ ना manoj muntashir, चाहे वो जो भी हो, वो जगत जननी माँ सीता से बड़ी नहीं हो सकती। और जिस तरह का सील भंग चरित्र हरण तुमने माता सीता का इस फिल्म में किया है, उसके सामने अगर तुम्हारी माता को करोड़ों गालियां भी पड़े ना, तो वह भी कुछ नहीं है। सोचो क्यों लोगों की यह स्थिति आई कि कल तक जो तुम्हारा सम्मान करते थे आज तुम्हें गालियां दे रहे हैं, तुम्हारी माँ बहन की तरीके से पूजा कर रहे हैं। ऐसी स्थिति आई क्यों? आगे ये लिखते हैं कि मैं सोचता रहा मतभेद तो हो सकता है, लेकिन मेरे भाइयों में अचानक इतनी कड़वाहट कहाँ से आ गई कि वो श्री राम का दर्शन भूल गए, जो हर माँ को अपनी माँ मानते थे, और सबरी के चरणों में ऐसे बैठे जैसे कौशल्या के चरणों में बैठे हों। सबरी फिल्म में तुमने सबरी को दिखाया कैसे है? बेर लेके श्री राम के पास चकना लेके आ रही कोई क्या? तुम उस करेक्टर को जब जस्टिफाई ही नहीं कर पाए, उसको समझ ही नहीं पाए। मैं फिर कह रहा हूं, तुमने घंटा रामायण पढ़ी है और उसके बाद तुम ऐसी हरकतें करते हो, ऐसी बात करते हो, तो गालियां तो पड़ेंगी ना। अगर तुम हमारे रामायण के साथ छेड़खानी करोगे तो जाहिर सी बात है कि मैं पहले भी अपने वीडियो में बता चुका हूं कि भगवान श्री राम वह करेक्टर हैं जो हर व्यक्ति के अंदर यहाँ पर मौजूद हैं और हर व्यक्ति कहीं ना कहीं एक भावनात्मक रूप से उनसे जुड़ा है, उन्हें अपने जीवन में पाता है। और ऐसे में अगर इस तरह की हरकतें तुम करोगे तो घंटा तुम्हारी माँ को कोई माँ कहेगा, गालियाँ ही देगा, और दे रहे हैं। और मैं पहले ही कह चुका हूं कि आधुनिक शब्दावली में तुम्हें तो इसे सहज रूप से स्वीकार भी करना चाहिए, क्योंकि जिस तरह तुमने भगवान श्री राम का या बजरंगबली का या अन्य जो भी रामायण के जो पात्र पूजनीय जो हमारे लिए हैं, उनके मुंह से जो संवाद बुलवाए हैं, उस हिसाब से तो तुम्हारे लिए बहुत उचित और आधुनिक शब्दावली में लोगों ने तुम्हें नवाजा है, तो स्वीकार करो। हो सकता है तीन घंटे की फिल्म में मैंने तीन मिनट कुछ आपकी कल्पना से अलग लिख दिया हो, लेकिन आपने मेरे मस्तक पर सनातन द्रोही लिखने में इतनी जल्दबाजी क्यों की, मैं जान नहीं पाया। तीन घंटे की फिल्म में मात्र तीन मिनट के लिए कुछ कल्पना से बाहर। पहले तो तुम्हें तुझे ये बता दूं, रामायण कोई कल्पना नहीं है, वह एक लिखित महाकाव्य है। और इस तरह अगर उसे कल्पना का नाम दिया तो मैं पुनः कह रहा हूं यह उचित नहीं। और अभी जो तुम्हें जिस तरह से नवाजा जा रहा है, इससे भी बहुत बेहतर शब्दों में आगे फिर जनता नवाजेगी अगर इस तरह की हरकतें तुम करते रहे। और जल्दबाजी क्यों करी भाई? रामायण इस देश के खून में है, हिंदू के खून में है, और उसको अगर तुम थोड़ा सा भी गलत तरीके से कहीं पे कहोगे करोगे तो जल्दबाजी नहीं, शुक्र करो कि तुम जनता के बीच नहीं आए। वो जो तुम कह रहे थे ना कि मुखौटा लगाकर तुम फिल्म देखने गए थे, अगर जनता को पता चल जाता तो वहीं तुम्हारा वध, नाभि में तीर का तो फिल्म में तो कहीं पता नहीं चला कि कब तीर मारा, किस तरह से रावण मारा गया, लेकिन तुम्हें जरूर लोग वहां पर हाथों हाथों में उठाकर मारते। इसलिए ऐसी बातें मत ही करो तो ठीक रहेगा। फिर आगे यह लिख रहा है कि क्या आपने जय श्री राम गीत नहीं सुना, शिवोहम नहीं सुना, राम सिया राम नहीं सुना? adipurush में सनातन की ये स्तुतियां भी मेरी ही लेखनी से जन्मी है। अबे घंटा जन्मी है। जय श्री राम क्या पहली बार तुम्हारी फिल्म में बैकग्राउंड में म्यूजिक बज रहा था? या फिर शिवोहम ये शब्द पहली बार दुनिया ने जाना सुना? और राम सिया राम, खुद को क्या समझता है? महर्षि वाल्मीकि से ऊपर खुद को रख दिया, आदिगुरु शंकराचार्य से ऊपर खुद को रख दिया, कवि बनता है। पर घंटा का कवि है तू। एक तिवारी जने उधारी, ये कौन सी कविता है? मेरे सामने उतरना तो चंद्रशेखर आजाद का अपमान करने के लिए सबसे पहले तो तेरे मुंह पे पांच उंगलियां छापता। इस तरह की बातें करता है जैसे जय श्री राम की रचना तूने करी हो, राम सिया राम। अभी जो अनपढ़ हैं, जिन्होंने aaj tak सिनेमा नहीं देखा, उनसे जाकर पूछ, वो तुझसे ज्यादा अच्छे भजन भगवान श्री राम के तुझे सुना देंगे। मैंने लिखी हैं। अबे क्या लिखा है? क्यों इस तरह की बातें करता है कि रक्त में उबाल आता है? तेरी मिट्टी और देश मेरे भी तो मैंने ही लिखा है। हाँ तूने लिखा है, तो क्या उसके लिए तुझे सम्मान नहीं दिया देश ने? आज तू जहां था ना, जहां पर जाकर ये पैसा तेरे दिमाग में जो चढ़ा और तूने रामायण जैसे ग्रंथ के साथ ये जो छेड़खानी की है, उसी का नतीजा है कि तेरी उन रचनाओं के कारण तुझे देश ने वो सम्मान दिया। तेरे सर में उसके बाद जो पैसे की गर्मी चढ़ी तो तूने रामायण के साथ छेड़छाड़ करने की गुस्ताखी कर दी। गुस्ताखी शब्द इसलिए कह रहा हूं क्योंकि तू मुंतजिर है और तुझे शायद अच्छी तरह पता है, क्योंकि हमारे यहाँ तो कोई रामायण को गंदे हाथों से छुएगा तक नहीं, और तूने पूरी रामायण की ऐसी की तैसी कर दी। इसलिए कि मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं है, आप मेरे अपने थे, हैं और रहेंगे, और हम एक दूसरे के विरुद्ध खड़े हो गए तो सनातन हार जाएगा। फिर वही बात, अबे सनातन क्या इतना टुच्चा है कि तेरे जैसे अंडू बंडू झंडू कोई भी कुछ कह दिया सनातन हार जाएगा? सनातन आदि अनंत है, सनातन का न तो और है न छोर, और तेरे जैसे रोज पैदा होते हैं, रोज मरते हैं। कि गैलेक्सी ब्रह्मांड बहुत बड़ा है और सनातन पूरा इसी में समाया है। तेरे कहने से सनातन हार जाएगा, तेरी फिल्म नहीं चलेगी या तेरी फिल्म को गालियां पड़ेंगी तो सनातन हार जाएगा। फिर वही मैं पहले भी कह चुका हूं कि दोहरा दोनों साइड से बजना बंद कर दे भाई, या तो उधर रहे या इधर रहे। तू चाहता क्या है कि हिंदू भी तेरे इस टुच्चे कार्य से खुश हैं, और वो तो खैर हैं ही। इसलिए ऐसे फालतू की बकवास दोबारा मत लिखना, वरना मैं फिर कह रहा हूं कि आऊंगा और फिर इस तरह से नवाजूंगा कि तुझे भी याद रहेगा। फिर आगे कह रहा है कि हमने adipurush सनातन सेवा के लिए बनाई है, जो आप भारी संख्या में देख रहे हैं, और मुझे विश्वास है कि आगे भी देखेंगे।
अरे रामायण एक ऐसा विषय है जिस विषय पे अगर कोई कार्टून भी बना दे और ये कह दे ना कि फलाने सिनेमा हॉल में रामायण के ऊपर एक कार्टून है, तो वहाँ भी हिंदुओं की भीड़ लग जाएगी, सिनेमा हॉल में भी जगह नहीं मिलेगी। तो अगर ये कह रहा है कि भीड़ लगी है या जो भी भारी संख्या में देख रहे हैं, तो केवल इसलिए देख रहे हैं क्योंकि वह विषय श्री राम से जुड़ा हुआ है और श्री राम हमारे आस्था के केंद्र हैं। उनके नाम से कूड़ा करकट तक यहाँ बिक जाएगा और तू तो फिर भी एक फिल्म की बात कर रहा है। हो सकता है फिल्म तेरा औसत जो भी तेरी इसमें लागत है उससे ज़्यादा फायदा दे भी जाए, लेकिन इसका यह मतलब कतई नहीं होगा कि तूने रामायण के साथ छेड़खानी नहीं करी है और तूने कोई कुकृत्य नहीं किया। अबे पाप किया है, पाप। इसलिए इस तरह की बातें बोलकर कि भारी संख्या में भीड़ आ रही है, उस फिल्म को सुपरहिट बताने की कोशिश मत कर, क्योंकि जो गंदगी है, मैंने शुरू में ही कहा था कि जो सही है वो सही है और जो गलत है वो गलत ही है। और फाइनली अब यह लिखता है कि ये पोस्ट क्यों, क्योंकि मेरे लिए आपकी भावना से बढ़कर और कुछ नहीं है। फिर वही भावनात्मक रूप से हमारे दिमाग से खेलने की कोशिश मत कर, हम जानते हैं तेरी भावना क्या है और फिल्म बनाकर तूने अपनी वह भावना जग जाहिर कर भी दी है। मैं अपने संवादों के पक्ष में अनगिनत तर्क दे सकता हूं, कोई भी दे सकता है। कोई भी व्यक्ति जो मूर्खता का कार्य करते हैं वो दूसरों को मूर्ख समझकर कुछ भी कह सकता है। तुझे क्या लगता है कि तेरे अलावा सब यहाँ मूर्ख बैठे हुए हैं, तेरे अलावा दुनिया में किसी ने रामायण नहीं पढ़ी है, तेरे अलावा कोई श्री राम को जानता ही नहीं है, जो तू अनगिनत तर्क उसमें दे देगा। अबे क्या तर्क देगा, तूने पूरी रामायण को एक झटके में बदल कर खत्म कर दिया अपने हिसाब से, क्योंकि तुझे लगता है तू आधुनिक युग का वो है, क्या कहते हैं, तुलसीदास है। एक ट्वीट मैंने पढ़ा था बहुत पहले कि तुझे कि मेरे हाथों से रामायण लिखने का मुझे इस कलयुग में मौका मिला। अबे तो तुलसीदास कौन से युग के थे? तू खुद को तुलसीदास से बड़ा समझ रहा है और उसके बाद यह उम्मीद कर रहा है कि भगवान राम के चरित्र के साथ इस तरह की छेड़खानी करके तू लाखों करोड़ों हृदय में हिंदू हृदय सम्राट बनकर बैठेगा। क्यों इस तरह की बेहुदा और बेबुनियादी बातें यहाँ पर करता है? हाँ, आगे है, मैंने और फिल्म के निर्माता निर्माता निर्देशक ने निर्णय लिया है कि जो कुछ संवाद आपको आहत कर रहे हैं हम उन्हें संशोधित करेंगे और इसी सप्ताह वो फिल्म में शामिल किए जाएंगे। अरे पूरी फिल्म बदलनी पड़ेगी, तूने पूरी फिल्म में कहीं भी एक जगह अगर रामायण के हिसाब से फिल्म बनाई हो तो बात कर। हाँ, पहले आजकल इंटरव्यू देखा मैंने, उसमें कह रहा था कि हमने रामायण से केवल प्रेरणा ली है। तो आठ नौ महीने पहले जो तू इंटरव्यू दे रहा था उसमें जब कह रहा था कि ये रामायण से आधारित, रामायण पर आधारित फिल्म है इसलिए हमें विश्वास है कि पूरा चलेगी, तब क्या था?
समझ रहा है ना कि तुझ जैसे दोगले को अगर लोग भर भर के तेरी माँ बहन समेत अगर गालियाँ दे रहे हैं तो क्यों दे रहे हैं? समझ रहा है कि अभी कुछ कसर बाकी है, उसे मुझे लगता नहीं है कि इतनी जल्दी कोई तुम्हें वो कर देगा, छोड़ देगा। और मैं चाहता भी हूँ कि तेरे जैसे लोगों को जो खुद डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि वो कहाँ, मैंने कल की रोस्टिंग में भी कहा था कि पहले तू ये तो तय कर कि तू मुंतजिर है या शुक्ला है, तुझे खुद ही यही नहीं पता। और हाँ, घर में पूछ लेना। और लास्ट में कह रहा है श्री राम की कृपा आप सब पर कृपा करें। अबे हम सब पर तो श्री राम की कृपा है ही, और यही कारण है कि यह हिंदू संस्कृति, स्वामी विवेकानंद ने कहा था कि कई चले गए, कई आएंगे और जाएंगे, लेकिन यह सनातन टिका रहेगा। तो हम पे तो प्रभु श्री राम की कृपा है ही, पर प्रभु श्री राम ने जो कृपा अब तुझ पे लोगों के जरिए बरसानी शुरू करी है, मैं चाहता हूँ इसी तरह की कृपा तुझ पर बनी रहे और तब तक बनी रहे जब तक तेरी अकल ठिकाने ना आ जाए। तो दोस्तों, यह वीडियो कैसे लगा कृपया कमेंट करके ज़रूर बताएं, और साथ ही नीचे दिए गए नंबर पर आप हमारा सहयोग भी करें ताकि हम इसी तरह वीडियो बनाते रहें और एक जागरूकता समाज के अंदर फैलाते रहें। जुड़ने के लिए आभार, धन्यवाद।